हेलो दोस्तों, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। सुबह हो चुकी है और बज गए हैं नौ। दाई आई हैं और ये है गेहूँ धो रही हैं। हमारे इस एरिया में लोग गेहूँ को धो के, उसके बाद सुखा के, उसके बाद साफ़ करके फिर इसको आटा पिसवाते हैं मतलब गेहूँ को पिसवा के आटा करवाते हैं। बिना धोए गेहूँ यहाँ नहीं खाया जाता है। आ, मतलब हमारे इस एरिया में। बाकी कई जगहों पे मैंने देखा है कि डायरेक्ट गेहूँ को साफ़ करके और पिसा दिया जाता है लेकिन यहाँ पे गेहूँ पहले धोया जाता है। तो देखिए गेहूँ धो रहे हैं। इसमें से जो मिट्टी विट्टी है वो सब निकल जाती है और ऐसे निकाल निकाल के छान छान के रख लेंगे फिर सुखा देंगे। सुखाने के बाद फिर फटक कर साफ़ करके उसका कचरा निकाल के फिर भेजेंगे इसको पीसने के लिए। तो इस तरह से आटा तैयार किया जाता है बड़ी शुद्धता के साथ। अभी इसमें और ऊपर से पानी डाल देंगी तो ये और जो भी गंदगी है वो सब साफ़ हो जाएगा। तो इस तरह से काम यहाँ पे किया जाता है है ना? ये देखते जाइए आप कैसे धो रही हैं गेहूँ को। धो धो के निकाल रही हैं। फिर जब सूख जाए तो उसको अच्छे से फटक के साफ़ कर लेंगी। तो जो और भी कचरा होगा वो भी निकल जाएगा। आज बहुत दिनों बाद मुनिया आई है तो ये गेहूँ की धुलाई चल रही है और धो के सुखा दिया जाता है बाहर। तो इस तरह से दाई डाल डाल के धोएँगी और फिर एक बार ऊपर से पानी इसमें डाल देंगे। हाँ देखिए, इस तरह का काम चल रहा है। दाई वापस जा रही हैं और अंदर से गेहूँ लाएँगी। ये देखिए, चलिए अब आगे आपको दिखा देती हूँ कि मुनिया आई है आज कितने दिनों बाद। मुनिया का सिस्टम, ये वाला राई, ये दादा दाद बाबा ने वो मटर को जो पीला पीला मटर वो है। आओ बाबा। देखिए ये गेहूँ को धो के सुखाया गया है यहाँ पे। और ये देखिए मुनु कुनू मुनु कुनू मुनिया आई हैं और सो गई हैं आके। मुनिया का काम ये बहुत अच्छा है कि वो आके सो बहुत जल्दी जाती है। हाँ मुनिया, कहाँ गई थी इतने दिनों तक? बता दो सब लोगों को, दर्शकों को बता दो कि क्या है, कैसा है दोस्तों को। देखो कहीं से आई है, गंदा होके आई है। कहाँ घुस गई थी मुनिया? कहाँ घुस गई थी आप? पता ही नहीं है। ये मेथी है, अब इसको भी कूट के रख लेंगे मेथी को। देखिए यहाँ पे थोड़ी सी पड़ी मेथी को। मुनिया रानी, राई के फूल, ये है कुछ बचे हुए पपीते और ये गेहूँ सुखा दिया गया।
तो ऐसा है, मैं नहा चुकी हूँ आज, जल्दी से मैं नहा ली थी। अब बस तैयार के हो के खाना खा के चले जाऊँगी हॉस्पिटल। तो वो वाले फूल देखिए आप कितने सुंदर फूल हैं ये, बैजंती। बढ़िया ना, ये बहुत सुंदर फूल हैं। आवाज़ आ रही है आपकी चिड़ियाओं की? चूहू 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 तरह तरह की। बड़ा अच्छा लगता है ना चिड़िया की आवाज़ सुन के। चिड़ियों से भी बहुत कुछ सीखने को मिलता है इंसान को। कैसे भी सुबह से उठ के दौड़ती, फुदकती, कूदती, खाना अपने लिए तैयार करती और फिर शाम को जितना उनको खा लिया खा लिया और ले गई थोड़ा बहुत, फिर अगले दिन फिर से वही काम। तो और उनको कोई चिंता नहीं है। <laughs> तो ऐसे ही इंसानों को भी अगर सीख जाएँ तो कितना अच्छा हो जाए। तो चलिए, आज के लिए इतना ही। आज गेहूँ धो रहे थे, इसलिए मैंने सोचा आपको ब्लॉग बना के दिखा दूँ। तो मिलते हैं अगले ब्लॉग में। Thank you, bye bye. Please subscribe कीजिएगा।